हाय फ्रेंड्स, आज का वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गुलाब यानी Rose plant का रूट ट्रीटमेंट। सितंबर का एंड पे आके मेरा गुलाब का plant थोड़ा थोड़ा फूल तो खिला रहे हैं, ग्रोथ भी थोड़ा थोड़ा हो रहे हैं, पर बाकी जो पुराना लीव्स है पीला होके झड़ रहे हैं और plant बेजान सी लग रहे हैं। तो सितंबर एंड से लेके इस तरह गुलाब plant में होना बहुत ही कॉमन एक नॉर्मल चीज़ है। तो हमको करना क्या है, क्योंकि अक्टूबर एंड से ही गुलाब का plant न्यू न्यू पत्ते से भर जाता है, न्यू ग्रोथ से भर जाता है। जैसे हम काम करते रहेंगे और ठंडक भी आना शुरू हो जाएगा, वेदर में बदलाव आना शुरू हो जाएगा, गुलाब का plant बहुत सारा फूल खिलाने के लिए धीरे धीरे रेडी होना शुरू हो जाएगा। तो उससे पहले हमको कर देना है गुलाब plant का रूट ट्रीटमेंट। रूट को अच्छा मजबूत बनाएंगे तो गुलाब plant में ना कोई फंगस लगेगा और हेल्दी ग्रोथ निकलेगा। देखिए आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, देखिए यहाँ पे न्यू न्यू ग्रोथ काफ़ी आ चुका है। तो आपका plant में भी फ्रेंड्स इस तरीके से पत्तियाँ पीला हो रहे हैं, plant में कोई जान नहीं दिख रहे हैं। तो करना शुरू करिए गुलाब plant का रूट ट्रीटमेंट। धीरे धीरे प्रूनिंग भी हम करते रहेंगे, गुलाब plant में रिपोर्टिंग भी काम हम करेंगे, तो आगे जाके आपके साथ शेयर करूंगी। आज का वीडियो में आपके साथ सिर्फ शेयर करूंगी गुलाब plant का रूट ट्रीटमेंट। रूट को किस तरह आपको हेल्दी बनाना है, रूट को किस तरह आपको एक्टिव बनाना है न्यू सीजन के लिए। तो इसके लिए देखिए आपको करना क्या है, आपको लेना है फंगिसाइड। मैं यहाँ पे ले रही हूँ Saaf Fungicide. आप मैंगोजेब लेंगे तो और भी बढ़िया रहेगा। मैंगोजेब आप मेरे पास नहीं है तो मैं ले रही हूँ Saaf Fungicide. क्वांटिटी आपको कितना लेना है वो आपको धीरे धीरे बता रही हूँ फ्रेंड्स। फंगिसाइड आप एक plant के लिए लेंगे तो आपको लेना है दो स्पून, डेढ़ से लेके दो स्पून आप ले सकते हो फंगिसाइड। फंगिसाइड लेने के बाद हमको लेना है Humic Acid. Humic Acid देखिए इस तरह होता है, छोटे-छोटे ग्रैनुअल फॉर्म में है मेरे पास। Humic Acid plant का रूट को एक्टिव कर देगा, बहुत ही जल्दी plant का रूट को हेल्दी बना देगा और जड़ों में कोई प्रकार कोई प्रॉब्लम आए Humic Acid से काफ़ी हद तक ठीक हो जाता है। Humic Acid भी हमको डेढ़ से दो स्पून लेना है। एक plant के लिए बोल रही हूँ फ्रेंड्स, और मेरे पास काफ़ी plant है इसलिए मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ। साथ में हमको लास्ट इंग्रेडिएंट्स लेना है, ये है रूटिंग हार्मोन। मैं इस कंपनी का ले रही हूँ, आपके पास जो भी रूटिंग हार्मोन अब है तो आप उसी को ही ले लीजिए। इसको भी सेम नाप में आपको लेना है, डेढ़ से दो स्पून। ये तीनों चीज़ के अलावा और एक लिक्विड चीज़ हम plant में देंगे, तो धीरे-धीरे वो भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
तो फ्रेंड्स देखिए थोड़ा सा फंगिसाइड मेरा कम पड़ गए तो मैं और भी ले रही हूँ। तो ये तीनों चीज़ को अच्छा से मिलाने के बाद आपको करना क्या है, जिस दिन आप इस तरह गुलाब plant में रूट ट्रीटमेंट करेंगे उससे पहले दिन मिट्टी को अच्छा से गुराई करके अच्छा से धूप लगना चाहिए और नेक्स्ट डे इस तरीके से काम करना है। और एक दिन पहले ना कर सकते हो, कम से कम जिस दिन आप करेंगे रूट ट्रीटमेंट उस दिन सुबह, अब तो धूप भी तेज होने लग गए फ्रेंड्स, तो सुबह के एक टाइम ये काम कर लीजिए, गुराई करके मिट्टी को थोड़ा सा धूप में आप सुखा लीजिए, उसके बाद शाम के टाइम भी आप इस तरह ट्रीटमेंट कर सकते हो। तो देखिए क्या करना है, तीनों चीज़ अच्छे से मिला लेना है और हर गमला में मैं डालूंगी एक से लेके दो स्पून तक। इस तरह देखिए चारों तरफ हम छिड़क दे रहे हैं। उसके बाद मिट्टी के साथ आप मिला दे सकते हो, नहीं तो आपको करना क्या है, जैसे मैंने एक लिक्विड इसमें डालूंगी, उसके बाद जब मिट्टी हल्का सा ड्राई हो जाए उसके बाद आप मिट्टी को एक बार हल्का सा गुड़ाई कर सकते हो। तो इस तरीके से मैं हर कोई plant में पहले डाल देती हूँ, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप शेयर कर लेती हूँ। यहाँ पे जो फ्रेंड्स मैं जो रूट ट्रीटमेंट कर रही हूँ, ऐसे नहीं कि साल में आपको एक ही बार करना है, आप तीन से चार मंथ बाद बाद भी इस तरह plant में रूट ट्रीटमेंट कर सकते हो। इससे आपका गुलाब का plant कभी डाईबैक से मरेगा नहीं, क्योंकि plant आपका बिल्कुल फंगस फ्री रहेगा और गुलाब plant में फंगस से ही plant ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके से आपको जैसे गर्मी का सीज़न चले गए उस टाइम आप एक बार रूट ट्रीटमेंट कर दिए हो, सर्दी का टाइम चले गए उसके बाद एक बार रूट ट्रीटमेंट कर दिए हो, बरसात का मौसम चले गए, बारिश बहुत ज़्यादा हो गए आपका एरिया में, उसके बाद आप एक बार गुलाब plant में रूट ट्रीटमेंट कर रहे हो। तो ये जो सीज़न जाने का टाइम आप ज़रूर एक बार करके रूट ट्रीटमेंट करेंगे तो आपका गुलाब का रूट को हेल्दी होने से कोई रोक नहीं सकता है। हमेशा ही आपका गुलाब का plant का रूट हेल्दी बना रहेगा और रूट हेल्दी रहे तो उसमें ना कोई कीड़ा लगेगा ना कोई फंगस लगेगा, plant आपका बहुत ही हेल्दी बना रहेगा। तो इस तरीके से देखिए ये तीनों चीज़ को अच्छा से मिला के मैं मिट्टी पे मिला दिया है। अब हमको करना है एक लिक्विड सॉल्यूशन बना लेना है, वो है माइक्रो न्यूट्रिएंट का लिक्विड सॉल्यूशन। किस तरीके से आपको रेडी करना है चलिए आपको दिखा देती हूँ। माइक्रो न्यूट्रिएंट के लिए मैं इस्तेमाल करूँगी सीवीड लिक्विड फर्टिलाइज़र। फ्रेंड्स आपके पास अभी फ़िलहाल ग्रैनुअल फॉर्म में है सीवीड फर्टिलाइज़र, तो आप ये जो तीन चीज़ हमने मिला के plant में रूट ट्रीटमेंट किया है इसी के साथ ही आप ग्रैनुअल को मिला सकते हो। दो स्पून ही आप मिला दीजिए, एक plant का बात करो तो डेढ़ से दो स्पून यानी सेम नाप पे आपको मिला देना है।
और लिक्विड है आपके पास तो देखिए मेरे तरह आप कर सकते हो। मैंने यहाँ पे 500 सौ यानी आधा लीटर पानी लिया है। इसमें मैंने चार से पाँच एमएल तक मिला दूँगी सीवीड लिक्विड फर्टिलाइज़र और इस फर्टिलाइज़र को, इस सोल्यूशन को मैं plant में जड़ों में डाल दूँगी। पानी के साथ अच्छे से डाइल्यूट करने के बाद ही आपको plant में डाल देना है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको कर लेना है plant में रूट ट्रीटमेंट। और ये जो ट्रीटमेंट आपके साथ शेयर कर रही हूँ, एक बार गुलाब plant में अच्छे से काम करने से पहले ज़रूर आप इस तरीके से काम कर लीजिए। रूट को मजबूत बनाइए, तभी जब आप आगे जाके सीज़न के लिए रिपोर्टिंग करेंगे plant की, plant का रूट प्रूनिंग करेंगे, ये सब काम करेंगे तो plant आपका शौक पे नहीं जाएगा, बहुत ही जल्दी ग्रोथ पे आ जाएगा। तो मैं सारा plant में डालूँगी, इसलिए पाँच लीटर कैन अब मैं अभी इस्तेमाल करूँगी। इसके लिए सेम नाप का अकॉर्डिंग मैं पाँच लीटर पानी के साथ भी सीवीड मिला के plant में देते रहूँगी। तो फ्रेंड्स, ये काम आप ज़रूर करा करिए। अक्टूबर 15 तक तो आप कर ही सकते हो। मैं थोड़ा एडवांस आपको दिखा दिया है, इस तरह आपको करना है ज़रूर। तो थोड़ा टाइम लेके, सामान आपके पास नहीं है तो सामान भी आप कलेक्ट कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंग आप Rose plant के साथ रूट ट्रीटमेंट ज़रूर करा करिए। और ये जो रूट ट्रीटमेंट है, कौन सा गुलाब plant में आपको करना है, आपके पास कोई भी वैरायटी का रोज़ है सभी में आप कर दीजिए। देसी गुलाब से लेके hybrid variety, climbing rose, button rose, Kashmiri rose, जो भी रोज़ है आपके पास तो आप ज़रूर करा करिए। आपको दिखाऊंगी कि इस वीडियो में मेरे पास जो क्लाइंबिंग रोज़ है, क्लाइंबिंग रोज़ अच्छा से ग्रोथ पे है और अच्छा से फूल भी खिला के दे रहे हैं। पर जितना हाइब्रिड रोज़ है, धीरे धीरे जो मैंने आपको बताई, इस टाइम पत्तियाँ पीला हो रहे हैं, ब्रांच में धीरे धीरे जो पत्तियाँ है वो सूख रहे हैं, ब्रांच खाली हो रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम जैसे मेरा हाइब्रिड रोज़ में आ रहे हैं, क्लाइंबिंग रोज़ में नहीं आ रहे हैं। और इस तरह प्रॉब्लम आपका plant में अब आना शुरू हो जाए तो आपको घबराना नहीं है फ्रेंड्स, ये नेचुरल है, क्योंकि आपका गुलाब का plant न्यू न्यू पत्तियाँ से भर जाएगा, इसलिए पुराना पत्ता झड़ रहे हैं। ये नेचुरल तरीका है। और देखिए जो क्लाइंबिंग रोज़ का बात कर रही हूँ, देखिए है क्लाइंबिंग रोज़ कितना बर्ड्स बन चुका है। देखिए बहुत ही खूबसूरत ग्रोथ पे ये आ चुका है। देखिए इस तरह खिल रहे हैं क्लाइंबिंग रोज़। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो, आज का जानकारी आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। कोई क्वेरी है तो मेरे को आप कमेंट कर सकते हो। आज का वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं। चलिए good bye, thank you so much.